जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Defence Officers Academy के एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और ये वीडियो होने वाला है sainik school की जो एडमिशन प्रोसेस चल रही है, ई काउंसलिंग की जो प्रोसेस चल रही है, उस काउंसलिंग से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेट्स और कुछ डिक्लेरेशन के बारे में। अब काउंसलिंग जो शेड्यूल है वो राउंड टू तक पहुंच चुका है, आप जानते हैं। ये sainik school की जो वेबसाइट है वहां पर आपको कुछ इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर काउंसलिंग प्रोसेस पे जब आप क्लिक करेंगे, होम देन काउंसलिंग प्रोसेस, तो आपको काउंसलिंग शेड्यूल संबंधित एक टैब दिखेगा जिस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको सारी इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ मेंशन हो जाएंगी। What are these important days, अगर हम इनकी बात करें तो ये इंपॉर्टेंट डेज हैं दोस्तों, जो पहला राउंड था उससे रिलेटेड यहाँ लिखी गई हैं और समस्त जानकारी हमने आपके साथ शेयर की हुई थी। जो दूसरा राउंड है उसके विषय में जानकारी यहाँ पर लिखी है। दो मई दो हज़ार चौबीस is the registration and choice filling start date for the round two in counselling. Registration and choice filling की लास्ट डेट थी पाँच मई। मुझे लगता है ये सारी प्रोसेस पूरी आप कर चुके होंगे। एंड सीट एलोकेशन का जो रिजल्ट है वो नौ मई दो हज़ार चौबीस को डिक्लेयर कर दिया गया। इस पर अभी हम बात करेंगे। आगे जो इंपॉर्टेंट डेट है, last date for accept allotted school is the twelfth May, वो भी निकल चुकी है। और वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स का मेडिकल कमेंसमेंट डेट तेरह मई, यानी कि आज रात आठ बजे तक आपने काम कर लेना है, जो कि वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट है। And the last date for documentation and fee submission is the twentieth of May. तो अब जो इंपॉर्टेंट तारीख है आपके सामने वो बीस मई की है। उससे पहले पहले इस डॉक्यूमेंटेशन को और जो फी सबमिशन के काम है उसको पूरा कर लेना है। बात अगर मैं करूं डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट की, तो यहाँ पर नौ तारीख की जो डेट है वो डिक्लेरेशन के लिए बताई जा चुकी है। अब अगर मैं इसके होम पेज पे जाता हूँ और यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ एंड इवेंट्स में देखता हूँ तो मुझे देखने को मिलता है कि result for round two of e counselling is declared on ninth May twenty twenty four. तो आज काफ़ी दिन हो चुके हैं, दो से तीन दिन बीत चुके हैं। इसको अगर हम क्लिक करते हैं तो हमें यहाँ पर अभी तक कोई भी ओपन होता हुआ डॉक्यूमेंट या ऐसा कुछ जानकारी नहीं दिखती है। हम जानते हैं sainik school की जो वेबसाइट है उसके साथ जो प्रॉब्लम्स हमने फेस की हैं सिंस राउंड वन, या कह सकते हैं कि रिजल्ट के डिक्लेरेशन से राउंड वन की काउंसलिंग जो प्रोसेस थी उसके शुरू होने तक कई सारे उतार चढ़ाव हमने इस वेबसाइट के साथ देखे हैं। तो उसी उतार चढ़ाव का एक हिस्सा आपके सामने ये भी आ चुका है, जो नौ मई को राउंड टू की ई काउंसलिंग का डिक्लेरेशन की बात की जा रही है उसको भी खुलने में कुछ और समय है। आज तेरह तारीख है अभी, तो इसका ये हाल है। खैर आगे देखते हैं, शाम तक कहें या फिर अगले दिन तक अगर ये खुल जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इन्फॉर्मेशन उसी के साथ आगे बढ़ती रहेगी। तो ये जो जानकारी है आपके लिए ज़रूरी है। राउंड टू की काउंसलिंग का कभी भी डिक्लेरेशन आपके सामने प्रस्तुत हो सकता है। कुछ नए डेटा के साथ हम फिर आएंगे कि राउंड थ्री को कैसे अप्रोच करना है। लेकिन अभी फ़िलहाल आपने काउंसलिंग शेड्यूल में जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं और ख़ासतौर पर जो बीस मई की तारीख है, उस डेडलाइन से पहले पहले फ़ी सबमिशन से लेकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के सारी जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर लेना है। और उम्मीद करता हूँ आपको ये जो इन्फॉर्मेशन है ये उपयोगी रहेगी और जल्द से जल्द आप इस कार्रवाई को पूरा कर लेंगे। ओके, तो मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद एंड थैंक यू।